कोई भी नई बात अगर कही है तो उस पर पूछिए, वरना तो सब लोग जान रहे हो किस लिए आए हैं और क्या बोलेंगे। उनके पास बोलने के लिए है क्या? कुछ है?
उन्होंने कहा है कांग्रेस में नीतीश जी फिर
वो कह रहे हैं कि बिहार में कमल खिलेगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Deswa News और मैं हूं आपके साथ में ज्योति सिन्हा। Deswa News का मकसद सिर्फ आप तक खबर दिखलाना नहीं, हमारी कोशिश है समाज की सूरत बदलने की। अब बात खबरों की करें तो लोकसभा चुनाव में फिलहाल वक्त है, लेकिन लोकसभा चुनाव की तैयारियां तेज हैं और इन्हीं तैयारियों को लेकर के जहां बिहार में सियासत गर्माती नजर आ रही है, वहीं आपको बतला दें अमित शाह सीमांचल के दौरे पर आए हैं और अमित शाह के सीमांचल के दौरे को लेकर के लगातार बयानबाजी तेज होती नजर आ रही है। एक और जहां तेजस्वी यादव ने पहले ही बोला कि हम जैसा बतला रहे हैं वैसा ही अमित शाह बोलने आए हैं और वो सिर्फ बिहार की जनता को परेशान कर रहे हैं और कुछ भी नहीं। तो वहीं आपको बता दें कि अमित शाह ने लालू प्रसाद यादव को लेकर के और नीतीश कुमार को लेकर के जमकर बयानबाजी की है। जहां एक और अमित शाह ने अपने सीमांचल के दौरे के दौरान नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि पीएम बनने के लिए नीतीश कुमार लालू की गोद में जाकर बैठ गए हैं और इसीलिए उन्होंने बीजेपी को छुरा घोंपा। तो वहीं आपको बतला दें कि इस पर पलटवार करते हुए तेजस्वी यादव का बयानबाजी सामने आ चुका है। तेजस्वी यादव क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए।
कोई भी नई बात अगर कही है तो उस पर पूछिए, वरना तो सब लोग जान रहे हो किस लिए आए हैं और क्या बोलेंगे। उनके पास बोलने के लिए है क्या? कुछ है?
उन्होंने कहा है कि कांग्रेस में नीतीश जी फिर।
वो कह रहे हैं कि बिहार में कमल खिलेगा।
तो देखा आपने, तेजस्वी यादव साफ तौर पर कह रहे हैं कि हमने तो ये पहले ही कहा था कि वो यही सब बोलने आए हैं। बतला दें कि तेजस्वी यादव का बयान अमित शाह के सीमांचल दौरे आने से पहले ही सामने आ चुका है। तेजस्वी यादव लगातार जहां इन सभी चीजों पर प्रतिक्रिया देते नजर आ रहे हैं, तो वहीं जेडीयू और राजद के साथ साथ बीजेपी को लेकर के बयानबाजी और पलटवार का खेल लगातार जारी है। अब जिस तरीके से अमित शाह सीमांचल दौरे पर हैं, बीजेपी के पार्टी को और भी ज्यादा मजबूत करने की कोशिश में लगे हैं, जहां लोकसभा चुनाव में बीजेपी के लिए एक मतों को और भी ज्यादा स्ट्रांग तरीके से बनाने में लगे हैं, तो वहीं इस पर बयानबाजी भी होती नजर आ रही है। लेकिन जिस तरीके से बीजेपी कार्य कर रही है, उन्हें देखकर यही लग रहा है कि उन्हें किसी भी बयानबाजी से कोई फर्क नहीं पड़ रहा। बीजेपी सिर्फ अपने कार्य पर फोकस करते हुए 2024 की तैयारी में जुटी है। इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Deswa News.
सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।